डियर फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं एनुअल एग्जाम पेपर 2022 का आईटी का सॉल्यूशन। तो चलिए इसके एमसीक्यू के सॉल्यूशंस को देखते हैं, आपने कितने सही किए हैं, कितने गलत किए हैं, एक बार ज़रूर चेक करें ताकि आप कंफर्म रहें कि आपके मार्क्स कितने आने वाले हैं। पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं और आप भी अपने क्वेश्चन पेपर्स को हमारे व्हाट्सएप नंबर, यहाँ पर जो व्हाट्सएप नंबर डिस्प्ले हो रहा है इस पर भेज सकते हैं, बिल्कुल साफ पिक्चर खींच के, ताकि उसके सॉल्यूशंस बना दिए जाएँ। यहाँ पहला क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है ये दिया गया है आपसे, we can find a web page using. Web page आप किसके यूज से जो है प्राप्त कर सकते हैं, ढूंढ सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, URL जिसको शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं। तो यहाँ पर जो है uniform source locator second option जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, you can go to different pages of website using. तो वेबसाइट के डिफरेंट पेजेस पे जो हाइपर लिंक के द्वारा जाया जा सकता है, ठीक है। विभिन्न पेजों पर आप किसके प्रयोग से जा सकते हैं, तो हाइपर लिंक के प्रयोग से जा सकते हैं। इसके बाद तीसरा जो क्वेश्चन है, the text in the upper margin of page is called. तो अपर मार्जिन पे जो होता है उसको हम हेडर बोलते हैं, ठीक है। और जो लोअर मार्जिन पे होता है उसको हम क्या बोलते हैं, फुटर बोलते हैं। तो अपर मार्जिन वाला क्या होता है आपका, हेडर होता है। तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन यानी कि करेक्ट हो जाएगा आपका। पेज के ऊपरी मार्जिन के में स्थित टेक्स्ट को जो है हम हेडर बोलते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना। टेक्स्ट पूछ रहा है, टेक्स्ट को क्या बोलते हैं हम, टेक्स्ट को कॉलम नहीं बोलते हैं। तो यहाँ पर जो ये मिस्टेक से लगाया गया किसी स्टूडेंट के द्वारा। यहाँ पर जो है नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें पूछा गया web pages starts with which of the following tag. तो वेब पेज जितने भी है आपके सारे H T M L tag से स्टार्ट होते हैं, ठीक है। तो आपके वेब पेज निम्नलिखित में से किस टैग से शुरू होते हैं, तो H T M L tag से ये शुरू होते हैं, ध्यान रखना है आपको। तो यहाँ पे जो आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। पांचवें क्वेश्चन की बात करते हैं, तो पांचवें क्वेश्चन में a collection of web pages is called. तो कलेक्शन यानी वेब पेजों का एक संग्रह को क्या कहा जाता है, तो वेब पेजों के संग्रह को वेबसाइट बोलते हैं, ठीक है। तो क्या होगा, थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, वेबसाइट। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पूछा गया आपको H T M L stands for, यानी कि एच टी एम एल का फुल फॉर्म क्या होता है, तो हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ये सही आंसर है इसका। तो यहाँ पर जो है आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सातवें क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। सातवें क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है the full form of U S B. सभी ने सही लिखा होगा, फुल फॉर्म होता है यूनिवर्सल सीरियल बस, ठीक है। तो ये आपका सेकंड ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। यू एस बी का पूर्ण रूप जो है यूनिवर्सल सीरियल बस होता है। उसके बाद में हमारा आठवां आठवां क्वेश्चन, तो आठवें क्वेश्चन में window, Microsoft window is A और एन। तो माइक्रोसॉफ्ट विंडो क्या है, तो माइक्रोसॉफ्ट विंडो जो है एक ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, ऑपरेटिंग सिस्टम, ए ऑप्शन जो फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद में नौवां जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, तो what is the first step in the software development life cycle. Life cycle की बात कर रहा है, तो इसमें क्या होता है, तो इसमें जो होता है आपका सिंपली जो है इसमें प्रिमरली इन्वेस्टिगेशन एंड एनालिसिस, यानी प्रारंभिक जांच और विश्लेषण होता है। तो इसमें फोर्थ ऑप्शन जो है आपका करेक्ट होगा। ध्यान रखना है कि आपका सॉफ्टवेयर विकास जीवन चक्र में पहला कदम क्या है, तो पहला चक्र कदम जो है प्रारंभिक जांच और विश्लेषण है। तो फोर्थ ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा नौवें क्वेश्चन में। इसके बाद आते हैं हमारा दसवें क्वेश्चन की तरफ। दसवां जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया which of the following is involve in system planning and designing phase of the software development cycle, life cycle. तो इसको S D L C short form में बोलते हैं और इसमें जो है आपका सारा ऑप्शन सही है, यानी कि उसमें साइजिंग भी है, पैरेलल रन भी है और स्पेसिफिकेशन ऑफ फ्रिज भी है। तो ऑल ऑफ दीज, यानी कि चौथा ऑप्शन इसमें करेक्ट होने वाला है। सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल के सिस्टम प्लानिंग और डिजाइनिंग पेज में निम्नलिखित में से कौन शामिल है, तो इनमें सभी शामिल है। समानांतर रन भी है, आकार भी, विशिष्टता, फ्रिज भी। इसके बाद में है ग्यारहवां क्वेश्चन। ग्यारहवें क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि the purpose of development a software product using software engineering principles and method is related to as. तो ये किससे रिलेटेड है, तो इसको हम बोलते हैं सॉफ्टवेयर एवोल्यूशन के नाम से जानते हैं। सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग सिद्धांतों और विधियों का उपयोग करके एक सॉफ्टवेयर उत्पादित उत्पाद विकसित करने की क्रिया को जो है हम सॉफ्टवेयर विकास कहते हैं। इसमें सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट होने वाला था। इसके बाद जो है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, उसकी बात करते हैं। तो बारह नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है the reason for software bugs and failure is due to. तो इसमें पूछा गया सॉफ्टवेयर बग और विफलताओं का कारण खालिस्तान है। तो इसमें दोनों कारण हैं, इसमें ए और बी दोनों ऑप्शन सही हो जाएंगे, यानी कि थर्ड ऑप्शन आपका सही होगा। सॉफ्टवेयर डेवलपर्स भी हैं इसके उत्तरदायी और सॉफ्टवेयर कंपनीज भी हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों के दोनों आते हैं। आंसर आपका जो करेक्ट होगा वो होगा थर्ड ऑप्शन। तो यहाँ पे क्या होगा, एक और दो दोनों, यानी सॉफ्टवेयर डेवलपर्स भी और सॉफ्टवेयर कंपनियां भी, ठीक है। तो यहाँ पे तीन, तीसरा ऑप्शन जो है करेक्ट करना था। तेरहवां क्वेश्चन है what does F D F D stands for. D F D का फुल फॉर्म आपको बताना है। तो इसका होता है data flow diagram, D F D, ठीक है। तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन जो है इसका सही आंसर है थर्टीन क्वेश्चन का। फोर्टीन क्वेश्चन की बात करें तो the process of finding and fixing bugs in is termed as. तो बग्स को फाइंड और फिक्स करना क्या कहलाता है ये पूछ रहा है। तो यहाँ पर जो है इसका राइट आंसर जो होगा वो क्या हो जाएगा, डिबगिंग, ठीक है, डिबगिंग कहलाता है उसको। तो हम थर्ड ऑप्शन जो है इसमें करेक्ट करेंगे। उसके बाद पंद्रहवां और अंतिम क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। तो इसमें पूछा गया what is extension of Python file. तो पाइथन फाइल का एक्सटेंशन कौन सा होता है, तो डॉट पी वाई होता है। ये सही ऑप्शन है आपका सेकंड वाला, डॉट पी वाई जिसने भी सही किया है उसका सारे आंसर सही है। तो ये आर्ट्स और कॉमर्स साइंस के लिए आई टी का पेपर देखा जिसका हमने एम सी क्यू का सारा सोल्यूशन आपको बताया और सारे आंसर बिल्कुल करेक्ट हैं। आपने कितने सही किए हैं इनको आप जरूर एक बार रेफर करें इस वीडियो के माध्यम से, अपने दोस्तों को जरूर सेंड करें, अपने पेपर्स भेज सकते हैं हमारे इस व्हाट्सएप नंबर पे। बाकी पेपर्स आप देख सकते हैं हमारी प्लेलिस्ट में जो कि आपके सामने प्रकट हो रहा है, आपके सामने दिखाई दे रहा है, प्लेलिस्ट को टच करके देख सकते हैं। Thank you very much, have a good day.